मैं भी आज रात बारह बजे दोगलई और धुरतई करूंगा, कल मुख्यमंत्री या कुछ बन जाऊंगा। कोई कैरेक्टर नहीं राजनीति। हम मरे क्यों नहीं? हम मर भी तो सकते थे। मानवतावादी सोच को हमने छोड़ दिया। मैंने कभी भी महागठबंधन के बारे में मुझे पता है भैया, मैं भी आज रात बारह बजे दोगलई और धुरतई करूंगा, कल मुख्यमंत्री या कुछ बन जाऊंगा। मैं आपको दिखा दूं क्या, करके दिखाऊं दोगलई। जिन जिन लोगों ने धुरतई दुष्टई दोगलई किया है, आप उठा के देख लो, राजनीति में सक्सेसर वही हुआ है।
नहीं तो राजनीति में कई ऐसे कैरेक्टर हैं पप्पू यादव जी, राजनीति में कई ऐसे कैरेक्टर हैं, क्योंकि आप भी राजनेता हैं इसलिए सवाल ठीक है नहीं आ, बहुत ऐसे अच्छे अच्छे लोग नहीं नहीं अब आप किस किसी पार्टी बहुत ऐसे आप देखिए ना मैं कह तो कह रहा हूं कांग्रेस पार्टी की बात कर ले, भारतीय जनता पार्टी की बात कर ले, पर इस देश में पटेल हुए, नेहरू हुए,
राजनीति में राज कौन सा कैरेक्टर है राजनीति में? नाम बताओ ना, नाम बताओ ना, फिर नाम बताओ ना भैया, फिर नाम बताओ ना भैया, नाम नाम बताओ ना सर। एक एक एक, एक बात एक बात एक बात मैं फिर आप छोड़ दो, मैं मैं नेहरू पटेल की बात क्यों कर रहे हो आप?
अटल हुए जी। नहीं आपने राजनीति
मैंने आपको कहा अटल जी, अटल जी जिसको साथ लाए और जिस गठबंधन को लाए, क्या अटल जी के साथ से वो गठबंधन नहीं निकला?
हम्म नहीं देखिए आप उनकी राजनीति पर टिप्पणी कर सकते
सर मैं मैं कह रहा हूं कि मैं तो वही कह रहा हूं ना, राजनीति का मतलब ही आप हमको एक बात बताओ, यही यूपी में निषाद को जो आप आज मंत्री बनाए हैं, उसके जोगी और उसके फादर के बीच जंग थी कि नहीं? गोली सुनिए ना सर, गोली चली थी ना।
मैं वही
प्रिया पटेल को आप मंत्री में लिए, फिर निकाल दिए, फिर क्यों ले लिए? क्या था प्रिया पटेल?
ये सवाल तो पप्पू यादव से ही पूछा जाएगा।
कौन सा बड़का तोप खान थे?
पप्पू यादव राजनेता है, ठीक है सुनिए,
सर आप ही कह रहे हो क्या सब कैरेक्टर? सर कोई कैरेक्टर नहीं राजनीति का, राजनीति का कैरेक्टर, राजनीति का
एक राजनेता इस बात को कह रहे हैं कि राज, राजनीति का कोई कैरेक्टर नहीं है, ठीक है।
कोई कैरेक्टर नहीं है। राजनीति का कैरेक्टर है सियासत, सत्ता, कुर्सी। इसके लिए इसके लिए इसके लिए जितनी नफरत, डर, जितने इंसानियत को खत्म की जा सकती है पॉलिटिशियन करेगा।
पप्पू यादव कहां खड़े हैं राजनीति के इस कैरेक्टर में, राजनीति के इस दौर में पप्पू यादव खुद को कहां खड़े पाते हैं?
सर चार बार एमएल मैं इंडिपेंडेंट एमएलए एमपी बना।
नहीं वर्तमान, हाँ जी,
चार, सुनिए ना सर, कैरेक्टर यदि जानना हो तो उसी को देख लीजिए ना। और दो बार हम दो बार हम बने पार्टी से, एक बार समाजवादी पार्टी, दो बार आरजेडी से, ठीक है ना। और आप हमको एक बात बताओ, छह बार में और तीन बार मैडम बनी, और हम दोनों को दुनिया का सबसे बेस्ट अवार्ड मिला, बेस्ट स्पीकर का और बेस्ट क्वेश्चनर का, एक बार नहीं तीन तीन बार। तो जिस व्यक्ति को बेस्ट ऑडिटर का क्वेश्चनर का अवार्ड हो, सदन में अपनी भूमिका कश्मीर से कन्याकुमारी का निभाता हो, हिंदुस्तान में जहां बड़ी घटना घटी, भुज से लेकर के उत्तराखंड, उड़ीसा से लेकर के बिहार और यूपी तक, वहां पप्पू यादव की उपस्थिति हो। हमारा कैरेक्टर सर ये है कि जब पूरी दुनिया कोरोना में डरी हुई थी तो हम कोरोना को डरा रहे थे।
मेरा कैरेक्टर, हम मरे क्यों नहीं, हम मर भी तो सकते थे। तो ये मेरा सिंगल कैरेक्टर। और दूसरा कैरेक्टर है कि जब पटना में सीएम से लेकर के पीएम और डीएम से लेकर सब घर में सोया था, तो ग्यारह दिन हम लोगों के बीच थे, घरे पानी में थे हम, मेरा पूरा बॉडी इंफेक्शन हो गया था।
तो सर वही तो हम कह रहे हैं कि एक राजनेता का कैरेक्टर एक मददगार के रूप में भी तो हो सकता है, जैसे आप अपनी बात कर रहे हैं।
सर मैं आपको एक बात बता दूं, पॉलिटिशियन का मतलब ही था सेवा। लाल बहादुर शास्त्री, पटेल, आप समझिए, नेहरू जी, पॉलिटिशियन का मतलब था कंप्लीट डेमोक्रेसी का मतलब था सबकी equality, justice, common and compulsory, no division, no caste and religion. India की डेमोक्रेसी, बाबा साहब अंबेडकर का वो संविधान, और कंप्लीट रूप से शिव से लेकर के बुद्ध, मोहम्मद से लेकर के कबीर, सबका जो डेमोक्रेसी है वो हमारे भारत के राजनीति का आध्यात्मिक कैरेक्टर रहा है। और हम राजनीति के आध्यात्मिक कैरेक्टर को छोड़ दिए, मानवतावादी सोच को हमने छोड़ दिया। भारत की कंप्लीट कैरेक्टर मानवतावादी रही है और उसी पर आधारित है समाजवाद या वामवाद या फलनाबाद या फलनाबाद। ये बाद जो है ना, बाद, ये इंडियन हिस्ट्री को बहुत चोट पहुंचाया। बाद ये कंप्लीट इगोनिस्ट बात थी, तो इसीलिए आप इसको समझ लीजिए। मैंने आपको बहुत क्लियर कहा कि वर्तमान सियासत जो लगातार गंदगी हुई है उसमें आप देखिएगा तो पैसा अर्थम अनर्थम या यदि वाचलम, अर्थ का समावेश सबसे ऊपर है। मार्केटिंग जब से पहली मार्केटिंग कब हुई इंडिया में? अन्ना हजारे के आंदोलन में। सोशल मीडिया का समावेश <coughs> फर्स्ट द टाइम कब हुआ? और सोशल मीडिया और चैनल, बड़े बड़े कॉरपोरेट चैनल, वो किसके साथ होंगे? वॉशिंग पाउडर निरमा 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 चश्मा गोला गायब। जो दिखता है वो बिकता है।
इसीलिए तो कहीं पप्पू यादव इतने दिखते नहीं हैं।
जी
सर, आपने कहा जो दिखता है वो बिकता है, आप भी तो इतना दिखते हैं।
मैं वही बात आपको बता रहा हूं, जो मैं दिखता हूं, मेरे और कुर्सी के बीच में ना दो ही चीज की दूरियां हैं। एक है पैसा, दूसरा है या तो बड़ी पार्टी में मर्जर या तो गठबंधन, या तो मर्जर कांग्रेस या किसी, देखिए दो ही पार्टी है इस कंट्री में। छोटी पार्टियां पप्पू यादव को लेना जल्दी नहीं चाहेगी। कभी-कभी किसी का एनर्जी लेवल भी ना उसको खत्म करता है।